सभी छात्र और छात्राओं को मेरा नमस्कार। प्यारे स्टूडेंट्स, हमने पिछले वीडियो में डेटा टाइप्स के बारे में सीखा था। आज के वीडियो में हम सीखेंगे डेटा टाइप की पहचान कैसे करेंगे। हमने जाना कि हमारे पास छह प्रकार के डेटा टाइप्स हैं, numeric, text, date, image, audio, video. अब हम इनकी पहचान करना सीखेंगे। तो देखिए, हमारे पास यदि हमारा आधार कार्ड है, ये एक एक्टिविटी है आधार कार्ड की। इस आधार कार्ड को लेकर हम इसमें दिए गए अलग-अलग डेटा को पहचानेंगे कि ये किस प्रकार का डेटा है। तो चलते हैं ये आधार कार्ड पर। तो देखिए स्टूडेंट्स, इसमें कौन-कौन से डेटा टाइप्स हमारे पास अवेलेबल है। सबसे पहले है ये स्तंभ का चिन्ह है जो कि एक इमेज है। तो ये किस तरह का डेटा टाइप हो गया, इमेज। यहाँ पे आपकी फोटो लगी होती है, तो यह भी एक इमेज है और ये भी इमेज डेटा टाइप हो गया। जो, जो भी हमारे चित्र होते हैं, फोटो, वो इमेज डेटा टाइप में कंसिडर किया जाता है। इसके बाद बच्चों यहाँ पे नाम है नीलेश सिंह। ये नाम अल्फाबेट से मिलकर बना हुआ है। तो हम जानते हैं कि नंबर और हो या अल्फाबेट हो, इन दोनों का कॉम्बिनेशन हो या केवल अल्फाबेट हो, तो वो उसे टेक्स्ट में कंसिडर किया जाता है। तो ये कौन, कौन सा डेटा टाइप हो गया, टेक्स्ट। टेक्स्ट के बाद हमारे पास है जन्म तिथि, डेट ऑफ बर्थ। तो जन्म तिथि में हमारे पास डेट है, मंथ है और ईयर है। तो D D M M Y Y format हमने सीखा था। तो ये किस तरह का हो गया, डेट डेटा टाइप। और यहाँ पे हमारे पास क्यू आर कोड है और यहाँ पे हमारे पास आधार नंबर है। तो प्यारे बच्चों, आधार नंबर में आप देखें केवल और केवल नंबर है। तो ऐसा डेटा टाइप जिसमें केवल नंबर अवेलेबल रहते हैं उसे हम न्यूमेरिक डेटा टाइप्स कहते हैं। तो ये कौन सा डेटा टाइप हो गया, न्यूमेरिक। तो आपको समझ में आया होगा, इमेज डेटा टाइप हो गए दो हमारे पास इमेज है, एक टेक्स्ट है, एक डेट है और एक नंबर है।
ठीक है बच्चों, तो इस तरह से हम डेटा टाइप्स पहचान कर पाते हैं। तो जल्दी से मैं आपको एक और चित्र देता हूँ। इसमें जो ये लाल आपके पास सर्कल करे हुए हैं, लाल चिन्ह लगाए हुए हैं, इनके डेटा टाइप्स आपको बताने हैं। आप हमें इनको नंबरिंग दे करके बता सकते हैं कि एक नंबर पे इसका एक एक नंबर है, इसका दो नंबर है, इन, इसका तीन नंबर है और इसका चार नंबर है। तो आप कमेंट में लिख सकते हैं कि एक नंबर पे नंबर एक इस डेटा टाइप का नाम, नंबर दो इस डेटा टाइप का नाम, नंबर तीन इस डेटा टाइप का नाम और नंबर चार इस डेटा टाइप का नाम, ऐसे करके कमेंट लिख करके बता सकते हैं। तो ये आपके लिए होम असाइनमेंट हो गया है, आपको ये करके बताना है। आगे चलते हैं। टीचर कह रही है, क्या आप जानते हैं सभी स्कूल छात्र अपने छात्रों का डेटा स्टोर करते हैं? तो बच्चों, आपके पास भी आपका डेटा भी आपके स्कूल में स्टोर है, वो एकेडमिक रिकॉर्ड के रूप में स्टोर रहता है, जिसे हम अटेंडेंस के लिए, आपके रोल नंबर अपडेट करने के लिए या आपकी ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट या अन्य कई तरह के काम में लिया जाता है। तो आपके अटेंडेंस के लिए, आपके एकेडमिक रिकॉर्ड के लिए उनको यूज़ कर सकते हैं। आपने अध्यापक अध्यापक की सहायता से और कारण पता करके आप लिख सकते हैं कि आपका डेटा क्यों स्कूल में स्टोर किया जाता है। अब देखिए बच्चों, यहाँ पे हम एक एक और एक्टिविटी करते हैं, identify data elements and organize organize data. Data elements को आइडेंटिफाई करना और डेटा को ऑर्गेनाइज करना, किस प्रकार से हम डेटा को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो जैसे कि आपके स्कूल में कई बार एनुअल डे होता होगा या कोई भी प्रोग्राम होता होगा, तो उसमें कई प्रकार के कई प्रकार के इवेंट्स होते होंगे, जैसे म्यूजिक, डांस, ड्रामा, ये सभी इवेंट्स होते होंगे। तो ऐसे ही यहाँ पे ये इवेंट्स हो रहे हैं और क्लास कक्षा छः की मॉनिटर है महक। महक को एक लिस्ट बनाने के लिए दी गई है कि म्यूजिक में जो जो बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनके नाम लिखे, डांस में जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनके नाम लिखे और ड्रामा में जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनके नाम लिख के आप मुझे टीचर को दे देंगे।
और महक की बनाई हुई लिस्ट, अधूरी लिस्ट नीचे दी गई। अब महक ने लिस्ट तो बना ली, लेकिन वो इस तरह से बनाई है, लेकिन इससे पता नहीं चल रहा है। देखो आ, ये ऑर्गेनाइज डेटा नहीं है। जैसे ये स्टूडेंट है डांस करना चाहता है, ये स्टूडेंट है डांस है, फिर ये स्टूडेंट्स ड्रामा में है थर्ड नंबर का, ऐसे है। तो इसको हम ऑर्गेनाइज लिस्ट नहीं कहेंगे। तो प्यारे बच्चों, लिस्ट बनाते समय महक के पास कई सारी समस्याएँ हैं। देखिए क्या-क्या समस्याएँ हैं। पेपर पर बनाई गई लिस्ट गुम हो सकती है या फट सकती है, या गलती से कप हमारे ड्रेस की जेब में रह गई और मम्मी ने ड्रेस धो दी तो वो खराब हो जाएगी। एक तो ये समस्या है। दूसरी है, सभी बच्चे ने अलग-अलग कला का चुनाव किया है। सभी बच्चों ने अलग-अलग इवेंट्स का चुनाव किया है, लेकिन लिस्ट एक ही एक ही है। और कुछ बच्चों के नाम एक जैसे है। अब कुछ बच्चों के नाम जैसे अमित नाम के दो बच्चे हैं, तो उस वो कौन सा अमित ड्रामा में ले रहा है, कौन सा अमित डांस में ले रहा है, ये पता नहीं चल रहा है इस लिस्ट से। ठीक है, तो बच्चों इसके लिए अब महक कह रही है मेरी मदद कीजिए, मेरी हेल्प कीजिए। तो आप बताएँगे इसकी हेल्प कैसे की जा सकती है? चलिए मैं आपको बताता हूं कि इसकी हेल्प कैसे की जा सकती है बच्चों। तो इसकी हेल्प कर सकते हैं हम स्प्रेडशीट प्रोग्राम्स की मदद से। महक, स्प्रेडशीट के प्रयोग से तुम्हारी सभी उलझनें दूर हो सकती है। तो स्प्रेडशीट क्या होता है? स्प्रेडशीट एक कंप्यूटर एप्लीकेशन है जो डेटा को स्टोर करने में मदद करता है। तो स्प्रेडशीट प्रोग्राम के कुछ उदाहरण हैं, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, इसमें हम स्प्रेडशीट का काम कर सकते हैं। दूसरा है लिब्रे ऑफिस कैल्सी, इसमें भी हम ऑफिस का काम कर सकते हैं स्प्रेडशीट का, और गूगल शीट, इन सभी में हम स्प्रेडशीट का काम कर सकते हैं। कोई सा भी सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, इनमें से आप यूज ले सकते हैं। तो चलिए हम फिलहाल यहाँ पे स्प्रेडशीट शुरू करते हैं और एक्सेल पे काम करना शुरू करते हैं। तो बच्चों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के लिए काम करने के लिए आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल होने के बाद आप उसे कैसे स्टार्ट करेंगे, चलिए शुरू करते हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। तो उसके लिए सबसे पहले आप नीचे एक स्टार्ट बटन होता है, विंडो बटन भी कहते हैं इसको, स्टार्ट बटन भी कहते हैं, इस पर क्लिक करके ऑल ऐप्स में जाकर के यहाँ पे ऑल ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा और आपके पास एक्सेल का एक्सेल 2013, 16 या 7 जो भी आपके पास है उस पर क्लिक करके ओपन, इस पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन हो जाएगा। या दूसरा तरीका, आप यहाँ पे सर्च बॉक्स है, इस सर्च बॉक्स में एक्सेल लिख देंगे तो एक्सेल यहाँ आ जाएगा और उस पर क्लिक करते ही आपके सामने एक्सेल ओपन हो जाएगा। तो चलिए हम करते हैं स्टार्ट एक्सेल को। जैसे मैं अपने कंप्यूटर में खोल रन करके बताता हूँ आपको। यहाँ गए और यहाँ से मैंने यहाँ मैं इसमें देख सकता हूँ कि मेरे पास ऑफिस है, या फिर मैं सर्च में भी लिख सकता हूँ एक्सेल। देखिए एक्सेल मेरे पास ओपन अवेलेबल है, दो टू थाउजेंड सेवन वर्जन है, ओपन किया और ये ओपन हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों, ये एक्सेल का स्प्रेडशीट है, तो इसको हम एक एक करके समझेंगे। तो यही चित्र आपकी बुक में भी दिया हुआ है। देखिए, तो यहाँ पे जब भी हम एक्सेल ओपन करते हैं तो इस एक्सेल में आप देखेंगे गौर से कि इस तरह से वर्टिकल्स, यहाँ पे ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल्स लाइन बनी हुई है। तो प्यारे बच्चों, जो हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं ये वन टू थ्री, इनको हम रो कहेंगे और ये <coughs> सॉरी वर्टिकल्स लाइन को हम कॉलम कहेंगे और हॉरिजॉन्टल लाइंस को रो रो कहेंगे। तो रो को हमेशा नंबर के नंबर से पहचाना जाता है। रो का एक नंबर होता है वन टू थ्री फोर फाइव और कॉलम का नाम होता है कॉलम ए बी सी। इस तरह से ये रो और कॉलम को आइडेंटिफाई किया जाता है कि हमें किस रो और किस कॉलम में काम करना है। तो अभी ये है column A, column B, column C, row one, row two, row three, row four, row five, इस तरह से ये चलते जाते हैं। और बच्चों, ये अब आपकी बुक वन है, ठीक है, वर्कबुक वन है। तो वर्कबुक वन पे भी अलग-अलग आपके पास सीट्स है। ये सीट वन है, सीट टू है, सीट थ्री है। अगर आपको और आवश्यकता है तो यहाँ पे क्लिक करके सीट फोर ओपन कर सकते हैं, फिर से क्लिक करके सीट फाइव ओपन कर सकते हैं। अगर आपको आवश्यकता नहीं है तो इस पर क्लिक करके डिलीट कर सकते हैं, Right Click करेंगे और डिलीट। इस तरह से आप नई सीट ओपन कर सकते हैं या उसको डिलीट कर सकते हैं। और बच्चों देखो, रो और कॉलम के इंटरसेक्ट होने से ये बॉक्स बन रहा है, आयताकार बॉक्स बन रहा है, जिसको कि हम सेल कहते हैं। एक बार फिर से मैं आपको एक उदाहरण से समझाता हूँ, एम एस पेंट के उदाहरण से समझाता हूँ। देखिए बच्चों, ये आपकी सीट है। इस सीट में आपके पास ये कॉलम है, ठीक है, ये जो बन रहे हैं ये कॉलम है। वर्टिकल लाइन हमेशा कॉलम बनाती है। इन कॉलम को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? कॉलम को इनका एक नाम होता है, नाम अल्फाबेटिक होता है या ए नाम होते हैं। और इसी प्रकार यहाँ पे रो होती हैं, ये हॉरिजॉन्टल लाइंस क्या बनाती हैं? रो बनाती हैं बच्चों, ठीक है। और बच्चों इन इन रो को हम कहेंगे कि इनको कैसे आइडेंटिफाई किया जाता है, इनका एक नंबर होता है, वन टू थ्री फोर फाइव, इस तरह से नंबर होता है। तो आप समझ गए होंगे रो क्या होता है और कॉलम क्या होता है। तो यहाँ पे ए कॉलम है और वन रो है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पे मैं आपको समझाता हूँ कि जैसे ये कॉलम कॉलम और रो के इंटरसेक्शन से एक यहाँ पे एक आयताकार एरिया बन रहा है, ये देख रहे होंगे जगह जगह पे बॉक्स बन गए। इन बॉक्स को हम कहेंगे सेल, इसका इन बॉक्स को कहेंगे सेल, और इन सेल में ही आपको काम करना है, सी ई एल एल।
सेल। प्यारे बच्चों, इन सेल का भी एक नाम होता है कि हाँ आपको कौन से सेल में काम करना है। तो सेल का नाम हमेशा कॉलम के नाम और रो के नाम से मिलके बना होता है। जैसे मान लीजिए इस इस सेल की बात करें तो इसका नाम होगा ए वन। अगर इसकी बात करें तो इसका नाम होगा सी और रो है यहाँ पे कौन सी? टू, सी टू। इसी तरह आप मुझे कमेंट में बताएँगे कि ये जो रो है इसका क्या नाम होगा। कमेंट करके बताइए जल्दी से इस रो का क्या नाम होगा। जैसे कि इस रो का नाम है, इसका नाम है, कॉलम कौन सा है? जी और फाइव। बच्चों ऐसे नहीं होगा कि आप पहले फाइव फाइव जी से फाइव और जी, ये गलत हो जाएगा, ये नहीं है। पहले कॉलम का नाम आएगा फिर रो का नाम आएगा। तो आप समझ गए होंगे सेल क्या होती है। तो इसी प्रकार यहाँ पे सेल दी हुई है। तो ये रो, कॉलम और सेल, ये जो देखिए यहाँ पे सी टू पे यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे नाम आ रहा है इसका सी टू, इस पे क्लिक कर रहे हैं तो ई सेवन, इस तरह से सेल का एक नाम होता है जो यहाँ डिस्प्ले किया जाता है। ये सेल एड्रेस होता है। और यहाँ पे बच्चों फॉर्मूला लिखा जाता है। एक्सेल में हम फॉर्मूले की मदद से काम करेंगे। वो काम कर कैसे किया जाता है हम मैं आपको बताऊँगा। तो फॉर्मूला बार है ये, इसमें हम काम करते हैं। यहाँ आपकी स्क्रॉल बार है, ये ऊपर नीचे करने के काम आते हैं स्क्रॉल बार। और ये टाइटल बार है, यहाँ पे आपके जिस भी नाम से सेव करेंगे आपकी वर्कबुक का नाम वो हो जाएगा। जैसे मान लीजिए मैं इसको सेव करता हूँ, यदि सेव करता हूँ लिस्ट वन के नाम से, तो देखिएगा लिस्ट वन का नाम यहाँ पे, ये बुक वन है, वो नाम क्या हो जाएगा, लिस्ट वन। सेव, सेव होते ये देखिए ये टाइटल आ गया लिस्ट वन। और बाकी ये मेन्यू बार्स हैं, इन मेन्यू बार्स में हम अलग-अलग मेन्यूज की मदद से एक्सेल में काम करेंगे बच्चों, ठीक है। तो यही डिटेल्स आपकी बुक में दी हुई है। ये कॉलम है, ये रो है, ये सेल है, ये फॉर्मूला बार है, ये एड्रेस बार है और ये एक वर्कशीट है। तो इस तरह से <clears throat> इसके बारे में हमने एक एक करके समझा। बच्चों अगली वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे महक ने बनाई हुई लिस्ट को हम इसमें ऑर्गेनाइज तरीके से तैयार कर सकते हैं। जब तक आप इस वर्कशीट को समझें कि वर्कशीट क्या-क्या होती है, वर्कशीट में और वर्कबुक में क्या अंतर है।
यहाँ पे सारी चीज़ के नाम दिए हुए हैं, इनको पढ़ें और अगर वीडियो समझ में नहीं आया तो एक बार और देखें। फिर भी समझ में नहीं आता है तो आप हमें अपने क्वेश्चंस कमेंट करके बता सकते हैं। हम सभी क्वेश्चंस के आंसर आपको रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। Thank you, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।